डॉक्यूमेंट्स आपके पूरे हैं, बैंक स्टेटमेंट आपकी पूरी है और आप ये साबित कर सकते हैं कि जो जो बिज़नेस आप यहाँ पे कर रहे हैं, जो आ, सारा कुछ आप वहाँ बैठ के उसको मैनेज कर सकते हैं, बिज़नेस को ये डिस्टर्ब नहीं होगा और आपकी जो एंट्री है वो टेम्प्रेरी होगी, तो वीज़ा रेशियो जो है ना वो तकरीबन ट्वेंटी से फोर्टी परसेंट के करीब है। सबसे इम्पोर्टेंट, क्या Australian embassy, Australian high commission, DHA क्या उस वीज़े को ग्रांट करेगी हस्बैंड को लेके, या अगर आपने अपनी वाइफ को, बच्चों को लेके जाना, उसकी क्या रिक्वायरमेंट्स है। आप जो एप्लीकेशन है अपनी और अपनी बच्चों की, वाइफ की, वो एक साथ अप्लाई कर देते हैं। अस्सलाम वालेकुम and welcome to our YouTube channel. My name is Azeem Qasim and I am founder and CEO of Edify Group of Companies. At Edify Group of Companies, we provide information regarding study abroad, immigration, career counseling. आज की वीडियो खासी इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आप ऑस्ट्रेलिया का spouse visa, dependent visa, family के साथ अपनी वाइफ को, बच्चों को या अपने हस्बैंड को कैसे लेकर जा सकते हैं, क्या उस पर कॉस्ट इन्वॉल्व होगी आपकी, कौन सी कैटेगरी है उस वीज़े की, और क्या सबसे इम्पोर्टेंट, क्या Australian embassy, Australian high commission, DHA क्या उस वीज़े को ग्रांट करेगी, इस वक्त जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है वो क्या कहता है, इन सब चीज़ों को हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर लें और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आप तक तमाम लेटेस्ट Updates पहुंच सकें। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। ऑस्ट्रेलिया का Spouse Visa, बहुत सारे लोग क्वेश्चन करते हैं कि आ, कौन सी कंट्री जो है ना वो Spouse Visa दे रही है। जैसे यूके ने पिछले चार पाँच साल में स्पाउस वीज़े की सेल लगाई हुई थी, लूट सेल लगाई हुई थी, हर बंदा जो है ना Spouse Visa ले रहा था। उससे पहले स्वीडन ने जो है ना वो Spouse Visa की वो लूट सेल लगाई हुई थी, हर बंदा जो है ना फैमिली के साथ जा रहा था। तो स्वीडन ने पहले बंद किया, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको यूके ने जो है ना वो थोड़ा सा कैप किया और अलाउ कर दिया सिर्फ रिसर्च प्रोग्राम के ऊपर। और इस वक्त ऑस्ट्रेलिया के बारे में बहुत क्वेरी आती है कि क्या ऑस्ट्रेलिया जो है ना वो Spouse Visa ग्रांट करता है, अगर करता है तो क्या रिक्वायरमेंट्स है, क्या एक्सपेंस है। आज देखते हैं कि क्या रिक्वायरमेंट्स है ऑस्ट्रेलिया की। अगर आपने जाना है ऑस्ट्रेलिया में एज अ स्पाउस अपने हस्बैंड को लेके या अगर आपने अपनी वाइफ को, बच्चों को लेके जाना, उसकी क्या रिक्वायरमेंट्स है। अच्छा, सबसे पहले तो मैं एक चीज़ यहाँ पे वाज़े कर दूँ कि जो ऑस्ट्रेलिया की जो कैटेगरी है for the dependents and for the spouse, it is known as sub class 500 subsequent entrant. Subsequent से मुराद सिंपल है कि बाद में आने वाला, जो अब 500 जो क्लास है वो हमारी स्टूडेंट क्लास है और वही क्लास है बेसिकली, लेकिन उसके ऊपर सब्सीक्वेंट एंट्रेंट वो होगा जो मेन एप्लीकेंट यानी कि जिसने 500 लिया हुआ है उसके बाद में एंटर हो रहा होगा। अच्छा, अब यहाँ पर दो तरह से जो है ना वीज़ा ग्रांट हो सकता है अच्छा, प्रैक्टिकल क्या है, वीज़ा ग्रांट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो हम एंड पे जाकर देखेंगे इस वीडियो के, लेकिन हम पहले सिनेरियो डिस्कस करते हैं और कॉस्ट जो इन्वॉल्व है वो डिस्कस करते हैं। दो तरह से जो है ना वीज़ा इसमें जो है ना वो ग्रांट हो सकता है। नंबर वन कि आप जो एप्लीकेशन है अपनी और अपनी बच्चों की, वाइफ की, वो एक साथ अप्लाई कर देते हैं, यानी कि मेन एप्लीकेंट साथ में उसके डिपेंडेंट जो कि वाइफ और हस्बैंड दोनों में से कोई हो सकता है, प्लस बच्चे एक दो तीन कितने भी हो सकते हैं। अच्छा, सेकंड सिनेरियो ये है कि मेन एप्लीकेंट जो है ना वो ऑस्ट्रेलिया चला गया, उसका वीज़ा लग के आ गया, दो माह बाद, तीन माह बाद, छः माह बाद जो है ना जो उसका स्पाउस है या जो उसकी स्पाउस है, मेल है फीमेल है, और उसके जो बच्चे हैं उनका अप्लाई करेंगे हम चार से छः माह के गैप के बाद। तो दोनों केसेस को हम डिस्कस करते हैं। फर्स्ट केस इज़ ये कि आप जो है ना एक साथ अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि मेन एप्लीकेंट, वाइफ और बच्चे। अच्छा, अब यहाँ पर जो आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया में जीएस की रिक्वायरमेंट है, previously known as GTE, GS general student test, उसकी रिक्वायरमेंट है और उसके लिए आपको फाइनेंशियल्स, आपको लिविंग एक्सपेंस सारा कुछ जो है ना वो वाज़ेह करना, शो करना पड़ता है अपना। अच्छा, in this case when you are applying with the spouse and children, जो आपका स्पॉन्सर होगा ना, the person who is sponsoring your studies, either your father either your mother. अब इन दो के अलावा ऑस्ट्रेलिया में हम तीसरा बंदा इन्वॉल्व नहीं करते, क्योंकि वहाँ पर आ, उस चीज़ की एक्सेप्टेंस नहीं है। यूनिवर्सिटी उसको एक्सेप्ट नहीं करती कि मेरा दादा स्पॉन्सर कर रहे हैं, मेरे फूफा स्पॉन्सर कर रही है। There is a question mark why they are sponsoring you. Even के मदर के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क कर लेते हैं कि भाई माँ ही क्यों स्पॉन्सर कर रही है, भाई कहाँ है, फादर कहाँ पर है। जो भी आपका स्पॉन्सर होगा उसकी जो आपकी इनकम है that should be eight four five four three. अच्छा, अब आप देखें कि जब आप सिंगल जा रहे होते हैं, अगर आप सिंगल जा रहे हैं तो आपकी जो स्पॉन्सर की इनकम है वो तकरीबन seventy two two thousand five hundred कुछ करके जो है ना अमाउंट आपने शो करनी होती है। अब चूंकि आप जा रहे हैं अपने स्पाउस के साथ और अपने बच्चों के साथ, तो जो बंदा आपको स्पॉन्सर कर रहा है, मैं आपको उसकी रियल टाइम एग्जांपल देता हूँ। मैं हूँ और अगर आ, मेरी बेटी जा रही है ऑस्ट्रेलिया पढ़ने के लिए और मैं उसके साथ उसका हस्बैंड जा रहा है, उसके साथ उसके बच्चे जा रहे हैं, तो मेरी इनकम, मैं इसको स्पॉन्सर कर रहा हूँ, मेरी इनकम जो है ना वो that must be eight four five four three, eighty four thousand five hundred forty three Australian dollars minimum होने चाहिए, जो कि आज के रेट के मुताबिक साल की तकरीबन को एक करोड़ सत्तर लाख के पास बनती है, जो मैंने शो करनी है कि भाई ये मैं इनकम जो है अपनी जनरेट कर रहा हूँ और ये मैं अपने अपनी बेटी को और उसके दामाद को, <clears throat> अपनी उसके हस्बैंड को स्पॉन्सर कर रहा हूँ। अच्छा, यहाँ पर द प्रॉब्लम इज़ कि इस वक्त जो इनकम की रिक्वायरमेंट है वो आपको पता है कि काफ़ी चेंज हो रही है ऑस्ट्रेलिया के अंदर <clears throat> और दिन ब दिन जो है ना वो नई से नई रिक्वायरमेंट लेके आ रहे हैं। अब उन्होंने रिक्वायरमेंट लगा दी है जी आपकी इतनी से उनको ऊपर जो है ना वो रेंटल इनकम नहीं होनी चाहिए, इतनी ये नहीं होनी चाहिए। खैर ये लंबी चौड़ी बहस है, इसके ऊपर हम <clears throat> एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। अभी जो रिक्वायरमेंट है वो ये कह रही है कि मैंने इसकी जो है ना अपने बेटी की और अपने बेटे की ये इनकम मेरी होनी चाहिए, जो कि पाकिस्तानी पौने दो करोड़ दो करोड़, that is should be white money, legal money on document, tax returns, financials, Rental income registered and declared आपने ये साबित करनी है कि मेरी इतनी इनकम है जो बंदा इसको स्पॉन्सर कर रहा है, ठीक है। अच्छा, अब उसके साथ साथ ये वो इनकम है जो मैंने इनको दिखानी है, जो मैं अर्न कर रहा हूँ, मेरी साल की जो है ना अर्निंग है। उसके साथ साथ जो मेरी बेटी और जो मेरा दामाद यानी कि उसका हस्बैंड अगर जा रहा है पढ़ने के लिए, तो उनको वहाँ पर रहने के लिए एक्सपेंसेस भी शो करने पड़ेंगे। जाहिर सी बात है उन्होंने वहाँ पर जाके अपने एक्सपेंसेस वहाँ बियर करने हैं। तो उसका फॉर्मूला क्या है कि उन्होंने, मैं अपनी बेटी की बात करता हूँ, लेट्स सपोज अपने बच्चे की बात करता हूँ, तो उसकी अगर मैंने हाफ फीस पे कर दी यूनिवर्सिटी की और हाफ रिमेनिंग है, तो मैं हाफ फीस जो है ना उसकी बैंक स्टेटमेंट के अंदर शो करूँगा। अगर मैंने पूरे साल की फीस पे कर दी तो मैं फिर वो रिमेनिंग फीस शो नहीं करूँगा। और क्या शो करूँगा, मैं शो करूँगा लिविंग एक्सपेंसेस शो करूँगा अपनी बेटी के, उसके हस्बैंड यानी कि उसके उसके हस्बैंड के, स्पाउस के, डिपेंडेंट के और उसके बच्चे के, एक या दो जितने बच्चे भी होंगे। अच्छा, अब इसकी जो रिक्वायरमेंट है दैट इज मेन एप्लीकेंट की रिक्वायरमेंट सबको पता है, टू फोर जो है ना वो फाइव जीरो फाइव रिक्वायरमेंट है मेन एप्लीकेंट की। आ, ये डॉलर की बात कर रहा हूँ मैं, चौबीस हज़ार पाँच सौ पाँच डॉलर मेन एप्लीकेंट ने शो करना होता है अपने खुद के एक्सपेंसेस के लिए। अब जो साथ में उसके डिपेंडेंट है यानी कि जो उसका हस्बैंड है, उसके लिए एट फाइव सेवन फोर शो करना होगा पर एनम। ये मैं एनम की बता रहा हूँ कॉस्ट आपको। और साथ साथ में जो बच्चा है, एक बच्चा है तो थ्री सिक्स सेवन जीरो एक बच्चे का, दो बच्चे हैं तो थ्री सिक्स सेवन जीरो दो बच्चों का, तीन बच्चों का, ये आपने जो है ना वो शो करना है। तो जो अमाउंट आपने शो करनी है बैंक स्टेटमेंट के अंदर, that should be remaining fees, जो आपकी रिमेनिंग फीस रहेगी यूनिवर्सिटी की, प्लस आपका जो मेन एप्लीकेंट है उसके living expenses that is twenty four thousand five hundred and five Australian dollar. उसके साथ साथ आपकी जो डिपेंडेंट की कॉस्ट है एट फाइव सेवन फोर, उसके साथ साथ आपकी जो बच्चे की कॉस्ट है थ्री सिक्स सेवन जीरो, ये आपने शो करनी है अपनी बैंक स्टेटमेंट के अंदर, other than your sponsors income. जो आपके स्पॉन्सर की इनकम है वो डिफरेंट है, जो आपकी ये जो एक्सपेंसेस है ये डिफरेंट है। अच्छा, इसके साथ साथ अगर आपके बच्चे को, आप पीएचडी के स्टूडेंट नहीं हैं, आप कॉमनवेल्थ के स्टूडेंट नहीं हैं और आपके बच्चे, आपने अपने बच्चे को गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन नहीं लेके दिया, आपका बच्चा जिसको साथ जा रहा है आपके वो एक है, दो है, तीन है, वो अगर स्कूल गोइंग है, अगर उनकी एज स्कूल गोइंग है तो you have to secure the admission of your son, your daughter, your child. और अगर गवर्नमेंट, अगर आप पीएचडी के स्टूडेंट हैं तो you can take admission in the government government schools and colleges, उसके लिए आपको फंड शो करने की जरूरत नहीं, that is a free free of cost study है वहाँ पर। अगर आप प्राइवेट स्कूल में उसको एडमिशन लेकर देते हैं, जो कि <clears throat> in most of the cases आपको रिक्वायरमेंट पड़ जाती है, क्योंकि आपको गवर्नमेंट में सीट नहीं अवेलेबल होती, आपको पीएचडी में एडमिशन नहीं मिल रहा होता, तो आपने नौ हज़ार छः सौ इकसठ डॉलर उस बच्चे का भी शो करना है पर एनम। जितनी मैंने ये बात की है, जितनी भी मैंने फीसों की बात की है, ये सब की सब जो है ना ये पर एनम जो है ना वो आपकी रिक्वायरमेंट है फ़ीस की। जो आपकी टू फोर फाइव ज़ीरो फाइव ये भी आपकी जो मेन एप्लीकेंट की रिक्वायरमेंट है ये पर एनम रिक्वायरमेंट है। एट फाइव सेवन फोर ये भी आपकी पर एनम रिक्वायरमेंट है। थ्री सिक्स सेवन ज़ीरो ये भी पर एनम रिक्वायरमेंट है। नाइन डबल सिक्स वन ये भी आपकी पर एनम रिक्वायरमेंट है जो आपने अपने बैंक अकाउंट के अंदर शो करनी है। ये आपकी वो अच्छा इसके जो आपके स्पॉन्सर हैं, जो आपको स्पॉन्सर कर रहा है, इस उसकी आपने डॉक्यूमेंट सारे शो करने हैं, उसके उसके इनकम, टैक्स रिटर्न, सारा कुछ जो है आपने शो करना है कि वो हमें स्पॉन्सर कर सकता है। ये तब आपने करना है जब आपका जो केस है ना वो आप साथ में अप्लाई कर रहे हैं, at the time of first application, यानी कि जो मेन एप्लीकेंट है उसकी भी एप्लीकेशन जा रही है साथ में, सबकी आप एक साथ ही अप्लाई कर रहे हैं, तब ये रिक्वायरमेंट है। अच्छा, अगर आपके मेन एप्लीकेंट जा चुका है, फॉर एग्जांपल हस्बैंड जा चुका है या वाइफ जा चुकी, कोई भी जा चुका है, एक बंदा जा चुका है, अब उसने सेकंड अपने स्पाउस को बुलाना है वहां पर, दैट वो फीमेल हो सकती है, वो मेल भी हो सकता है। अब क्या सिनेरियो है, <clears throat> क्योंकि मेन एप्लीकेंट का वीज़ा लग चुका है, मैं बच्चों का और डिपेंडेंट का वीज़ा लगना है, या फिर केस आप कह लें कि बच्चे अभी नहीं है तो वाइफ का वीज़ा भी लगना है या मेल हस्बैंड का वीज़ा भी लगना है। जो मैंने अभी रिक्वायरमेंट बताई ना आपको बैंक स्टेटमेंट की, वो तो बिल्कुल सेम एज इट इज जो है ना आपने आ, जो है ना आपकी वो इम्प्लीमेंट होगी। रिक्वायरमेंट जो आपकी जो मेन मेन जो आपकी एप्लीकेंट है उसकी फीस यहाँ पे शामिल नहीं होगी, जो बाकी है उसकी जो लिविंग एक्सपेंस है वो यहाँ पे शामिल नहीं होंगे। जो बाकी हैं स्पाउस है, बच्चे हैं अगर, तो उनकी जो लिविंग एक्सपेंस की रिक्वायरमेंट है वो सेम एज इट इज जो है ना आपने उसमें बैंक स्टेटमेंट के अंदर रखवा देनी है। अब यहाँ पे जो ट्रिकी पार्ट है वो ट्रिकी पार्ट ये है कि जो बंदा अप्लाई कर रहा है वीज़ा, जो जो डिपेंडेंट है, जो स्पाउस है, जिसने अप्लाई करना है वीज़ा, उसने भी अपनी जो है ना वो G S T, previously known as G T E, G S general student test जो है ना, उसने भी पास करना है। कैसे पास करना है? क्योंकि वीज़ा कैटेगरी जो है ना वो सेम है, सब class 500 visa category same है। फर्क क्या है, the second person is a subsequent entrant, ये बाद में एंटर हो रहा है ऑस्ट्रेलिया के अंदर, ये बाद में जा रहा है, आपने पहले वीजा अप्लाई नहीं किया था, तो इसने भी अपनी जो है ना वो एक जेन्युइन जेन्युइननेस जो है ना वो स्टैब्लिश करनी है कि ये वहां पर सिर्फ इस पर्पस के लिए जा रहा है कि इसका स्पाउस वहां पढ़ रहा है तो ये जाकर उसको सपोर्ट करेगा, कुछ अर्सा वहां पर रह लेगा। अदरवाइज इसके यहाँ पर जो बिजनेस है, यहाँ पर जो इसकी इनकम है <clears throat> वो इतनी है कि इसको ऑस्ट्रेलिया जाने की जरूरत नहीं है। इन दैट केस वो जो बंदा है, वो जो स्पाउस है, उसको यहाँ पर अपने फाइनेंशियल्स, अपनी डॉक्यूमेंट्स, अपना बिजनेस सारा कुछ शो करना पड़ेगा और एक हैंडसम इनकम शो करनी पड़ेगी साल की। अब जो हैंडसम इनकम है इसका वहाँ पर एज सच कहीं मेंशन नहीं है कितनी इनकम हो, बट हम प्रिज्यूम कर लेते हैं कि जो कि ऑस्ट्रेलिया के स्पॉन्सर की रिक्वायरमेंट है सिंगल एप्लीकेंट के लिए वो सेवेंटी टू थाउजेंड कुछ अमाउंट है, तो वही अमाउंट इसने भी शो करनी है अपनी कि मेरे साल की कोई डेढ़ दो करोड़ जो है ना वो एक करोड़ चालीस, एक करोड़ पैंतीस लाख मेरी इनकम है और मैं ये सारा बिजनेस, ये सारा सेटअप जो है ना वहाँ बैठ के रन कर सकता हूँ, देख सकता हूँ, मेरा बिजनेस सेटअप जो है ना वो डिस्टर्ब नहीं होगा। इन दैट केस आपकी जो है ना आप साबित होंगे कि आप एक जेन्युइन जो है ना वो स्टूडेंट के सब्सिक्वेंट एंट्रेंट है, फिर जाके जो है ना एम्बेसी आपको वीजा ग्रांट करेगी। और जो रिमेनिंग डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके सेम रहेंगे, जो रिमेनिंग जो आपकी जो लिविंग एक्सपेंसेस हैं वो सारा कुछ सेम रहेगा। अच्छा, अब यहाँ पर आ जाते हैं प्रैक्टिकली, अब हो क्या रहा है एम्बेसी के अंदर, <clears throat> क्या वीजाज ग्रांट हो रहे हैं, क्या आपको स्पाउस के साथ अप्लाई करना चाहिए, क्या आप प्लानिंग कर सकते हैं इस चीज़ की, और अभी क्या इस वक्त सिनेरियो है। तो देखें, आज 2 अप्रैल 2024, आज के दिन की अगर आप बात करें तो the simple answer to your question is no. इस वक्त एम्बेसी जो है ना वो ख़ास तौर पे जो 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 ऐसे केसेस जहाँ पर पूरी पूरी फैमिली साथ अप्लाई कर रही है, हस्बैंड वाइफ या हस्बैंड वाइफ दो बच्चे एक बच्चा, ये साथ में अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो वीज़ा रेशो है वो ऑलमोस्ट ज़ीरो है। अब किसी एक आधा कोई दो चार वीज़े लगे हों तो अब उसको यहाँ पे आके नीचे कोट करने बैठ जाएंगे जी मेरे फलाने फलाने फुफ्फी के मासी के बच्चे का वीज़ा लगा था। I am not talking about that cases. Sweden की यूके की बात करें, जिस तरह वहाँ पे वीज़ा लगते थे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ, अभी यहाँ पर ये श्योरिटी नहीं है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। अगर आप वीज़ा अप्लाई करते हैं अपना मेन एप्लीकेंट के बाद, यानी कि जो मेन एप्लीकेंट जा चुका है उसके बाद आप वीज़ा अप्लाई करते हैं, तो गिवन द फैक्ट कि आपके पास फाइनेंशियल्स आपके पूरे हैं, जो इनकम की रिक्वायरमेंट आपने वो फुलफिल की हुई है, अपनी डॉक्यूमेंट्स आपके पूरे हैं, बैंक स्टेटमेंट आपकी पूरी है, और आप ये साबित कर सकते हैं कि जो जो बिज़नेस आप यहाँ पे कर रहे हैं, जो आ, सारा कुछ आप वहाँ बैठ के उसको मैनेज कर सकते हैं, बिज़नेस को ये डिस्टर्ब नहीं होगा और आपकी जो एंट्री है वो टेम्प्रेरी होगी, तो वीज़ा रेशियो जो है ना वो तकरीबन ट्वेंटी से फोर्टी परसेंट के करीब है। अच्छा, पीएचडी के लिए ये कोई रूल लागू नहीं होता। पीएचडी के लिए, पीएचडी एस्पिरेंट्स, पीएचडी एप्लीकेंट्स के लिए तकरीबन तकरीबन जो है ना वो सारे वीज़े खुले हुए हैं। उनको Spouse visa भी मिलेगा, उनको बच्चों के वीज़े मिलेंगे, क्योंकि उनको पता है कि ये पीएचडी कर रहे हैं, कोई एमिंग जो है ना वो फुद्दू फटाक उठ के नहीं आ गया पाकिस्तान से, कोई अच्छा पढ़ने वाला बच्चा जो पीएचडी तक पहुंच ही गया, इसको जिसको ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी ने जो है ना वो सुपरवाइजर दे दिया है, तो इट मीन्स कि वो एक अच्छा और पढ़ने वाला बच्चा है।
और ये सब के पीछे साइंस क्या है? साइंस ये है कि आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया में इस वक्त अकोमोडेशन क्राइसिस बहुत सवीयर है, जिसकी वजह से वो नहीं चाहते कि बर्डनाइज हो मज़ीद जो है ना वो यूनिवर्सिटीज़ और एक नया जो है ना वो वहाँ पर क्राइसिस जो है ना वो आज यहाँ के इलेक्शन आ रहे हैं, इसलिए वो अवॉइड कर रहे हैं चीज़ों को। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आप अप्लाई करना चाह रहे हैं स्पाउस के साथ एक साथ में स्टार्टिंग में ही, तो आई वुड रिकमेंड कि ना करें अप्लाई। मेरी रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, ज़ीरो। और अगर आप बाद में अप्लाई करते हैं स्पाउस के जाने के बाद, तो then make up your mind के रिफ्यूज़ भी हो सकता है। और अगर रिफ्यूज़ हो गया तो जुदाई पड़ जाएगी <clears throat> दोनों के बीच में, हस्बैंड वहाँ पर आ जाएगा, वाइफ यहाँ पर आ जाएगी, या वाइफ वहाँ पर हस्बैंड यहाँ पर आ जाएगा। तो अगर आप ये अफोर्ड कर सकते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो हम रह लेंगे, तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं, otherwise I would not recommend you. Video देखने का बहुत शुक्रिया। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कीजिएगा और बेल आइकन के ऊपर लाजमी क्लिक कीजिएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।